चाहिए। ऐसा नहीं हो कि खेसारी लाल को ये नहीं पता होगा कि ये गाना पहले कोई नहीं गा रखा है, पता तो उनको भी होता है, बट फिर भी वो गाते हैं। इस चीज़ को मतलब इस चीज़ के खिलाफ है, उनको ऐसा नहीं, उन पे शोभा नहीं करता। बड़े स्टार जो भी हो, प्रमोद प्रेमी हो चाहे खेसारी हो, जो भी स्टार्स हो।
नमस्कार, मैं नीजू स्वागत करता हूं आप सभी का अपने चैनल भोजपुरी गॉसिप पे। तो जी हाँ, चटपटी और मजेदार बातें हमेशा करता हूं और आज एक गाना, एक नहीं बल्कि दो स्टार का गाना एक साथ रिलीज किया गया। जी हाँ, ट्रेंडिंग स्टार khesari lal yadav और प्रमोद प्रेमी का Ka Kare Aara Jalu, और भाई साहब यही गाने पर हो चुका है विवाद। जी हाँ, ये गाना आखिरकार किसका है, किसने किसका गाना चुराया है? जी हाँ, क्योंकि गाना कोचिंग वाला भी यही वाला है, का करे लो कोचिंग जालो। जी हाँ, यानी कि Sunny Gehlori का ये गाना है। आखिरकार ओरिजिनल किसका है, इन्हीं सब मुद्दों पर जानेंगे। लेकिन सनी भाई का सब चैनल पर स्वागत करते हैं। स्वागत है सनी भाई।
Thank you so much. नमस्कार, प्रणाम। मैं आप सबका दोस्त भाई Sunny Gehlori, और जितने भी भोजपुरी गॉसिप देख रहे हैं वाले श्रोतागण हैं, जो देख रहे हैं, जो बाद में देखेंगे, सभी को दिल से thank you, प्रणाम।
कैसे हैं?
बहुत बढ़िया भैया, आप बताओ।
क्या बात है जी, गनवा तो आपका लग रहा है कि कोचिंग वाला केकर है केकर।
हम्म।
पहले तो कोचिंग वाला पहले गाना सुनाइए।
हमारा कोचिंग वाला गाना हम लोग पहले तो सबसे पहले हम लोग इस गाने को नॉर्मल वे में लिए थे। पहले हम लोग सोचे थे कि आराम से करेंगे, बट ये गाना हम लोग एक दिसंबर को डमी किए विकास यादव के पास, बट राइटर किसी कारण बस गाना फुल नहीं लिखाने की वजह से हम लोग थोड़ा लेट हो गए।
हम्म। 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 हम्म।
और कल देखे khesari lal yadav, Pramod Premi, सभी लोग का पोस्टर आना स्टार्ट हो गया, तो हम लोग अर्जेंटली हम लोग गाने को शूट कर रहे हैं आज।
हाँ, तो भैया पहले थोड़ा दो लाइन गुनगुनाइए जरा कोचिंग वाला गाना जरा।
अरे कवना कवना साबुन तू लगालू, करे का कोचिंग जालू, करेला कोचिंग जालू।
एक बात बताइए, आपने तो सीधा बोल दिया है कि ये गाना मैंने एक तारीख को, कोई प्रूफ प्रूफ है क्या कि ऐसे ही बोल दिए जी?
नहीं नहीं, हमारे पास प्रूफ है, हम प्रूफ के साथ हम बता रहे हैं।
हम्म।
हम लोग एक गाना एक तारीख को डमी करने के लिए भेजे थे राइटर को।
अच्छा।
आपको मैं दिखा रहा हूँ, आपको व्हाट्सअप कर दूंगा वैसे, ठीक है।
हाँ, कैमरामैन इधर दिखाओ, इधर दिखाओ, इधर दिखाओ, इधर आ जाओ, आगे आगे आओ, आगे आओ, यहाँ पे दिखाओ, ये दिखाओ, ये ये इस पे सारा चीज दिखाओ।
देखिए हम लोग हम लोग एक तारीख को डमी, हाँ हम लोग एक तारीख को डमी किए थे, बट हाँ किसी कारणवश नहीं हो पाया। यही यही डमी भेजा हुआ, ठीक है, हाँ, और बस हो नहीं पाया।
ओके। हम्म।
तो हम लोग मतलब नॉर्मल, हम लोग को नहीं पता था इतना ये गाने को लोग सीरियस लेंगे।
हम्म।
तो अब देखिए सब लोग आ रहे हैं। हम
तो ये गाना निकला कैसे? मतलब गाना आपका वाला कोचिंग वाला गाना फिर ये कैसे लीक हुआ?
ये
मतलब स्टूडियो से या फिर राइटर ने, आपका म्यूजिशियन ने, किसने लीक किया?
अब ये तो पता नहीं कैसे हुआ, बट पहले भी लोग ये धुन पे लोग पहले भी गा रखे रखे थे, ठीक है, हम लोग को भी धुन अच्छा लगा, हम लोग भी किए, बट वायरल इधर हुआ।
हम्म। हम्म।
मतलब ये लोग ना बड़े सिंगर लोग poster आया तो सब लोग को लगने लगा, मतलब ये चीज़ सब लोग उठाने लगे, का आरा जालू, बक्सर जालू, बलिया जालू, सब लोग करने लगे।
हम्म।
तो हम अपना मैटर को चेंज करके हम लोग फिर अपना कोचिंग जालू मैटर कर दिए, कारे का कोचिंग जालू।
अच्छा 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 अच्छा। तो कोचिंग में जालू तो किस तरीके से देखते हैं, जैसे बड़े स्टार तो चलिए चुरा के गा लेते हैं, तो छोटे सिंगर के ऊपर क्या होता है?
हाँ। हम्म,
जैसे आप लोग मेहनत करते हैं कि भाई कोई कंपोजिशन निकालते हैं कि भाई हाँ कुछ सोच के कुछ समझ के, और एक बड़ा स्टार आता है सीधा सीधी कॉपी करके चला जाता है, उसके ऊपर क्या रिएक्शन का है?
हम्म, हाँ। हम तो हमेशा यही बोलेंगे कि ये चीज़ तो बहुत गलत है।
हम्म।
फिर हम स्ट्रगलर का फिर होगा क्या?
हम्म।
अगर हमारे अच्छे गाने को अगर बड़े सिंगर उठा के गा देंगे तो फिर हम लोग का स्ट्रगलिंग ख़त्म कब होगा?
हम्म।
कंटिन्यू स्ट्रगलिंग चलते रहेगा, फिर हम लोग का टाइम मतलब होता स्ट्रगलिंग तो जीवन भर करना नो डाउट, बट होता है कि छोटे सिंगरों का गाना नहीं उठाना चाहिए।
हम्म।
ऐसा नहीं हो कि खेसारी लाल को ये नहीं पता होगा कि ये गाना पहले कोई नहीं गा रखा है, पता तो उनको भी होता है, बट फिर भी वो गाते हैं।
हम्म।
इस चीज़ को मतलब इस चीज़ के खिलाफ है, उनको ऐसा नहीं, उन पे शोभा नहीं करता। बड़े स्टार जो भी हो, प्रमोद प्रेमी हो चाहे खेसारी हो, जो भी स्टार्स हो, नहीं करना चाहिए।
हम्म।
स्ट्रगलर सिंगर को, स्ट्रगल सिंगर को तो एकदम नहीं उठाना चाहिए, क्योंकि उनका भी तो टाइम आने दीजिए <laughs> ज़िंदगी।
अब प्रमोद प्रेमी जी भी स्टार हैं, बहुत स्टार है, फिल्में दबा के कर रहे हैं, वो भी जिस तरीके से उठा लिए हैं आरा वाला मैटर।
हाँ हाँ एकदम। हाँ हाँ हाँ, दोनों का सेम मैटर है, khesari lal yadav उनका दोनों का सेम मैटर है। अब दो मतलब क्या किस तरीके से दोनों का मिला वो तो हम नहीं बता सकते, बट अच्छा नहीं दोनों के लिए मैं बोल रहा हूँ कि ये तो हम स्ट्रगलर के लिए सही नहीं है, मतलब हमारे लिए, हम छोटे सिंगर जो भी हम लोग मेहनत कर रहे हैं, हम लोग का पूरा मेहनत पे पानी फिर जाता है ये लोग करने के बाद ये लोग का।
आप सही बात है। अब ऐसा लग रहा है कि जैसे कोचिंग में आए poster आपने पहले ही भेजा था, मैंने देखा था, लेकिन मुझे यही नहीं समझ में आया कि मुझे भी ऐसा डाउट लग रहा है कि भाई आपने khesari lal yadav को देख के गए, लेकिन मुझे पता है कि आपका गाना अलग था, पहले था, उसके बाद गाना आया है।
हाँ हाँ नहीं, हाँ हम लोग पहले हम लोग पहले डमी किए, बट उनका poster आने के बाद ना हम लोग थोड़ा सीरियस हो गए। पहले हमारे राइटर सीरियस नहीं सीरियस नहीं थे, आजकल आजकल रोज हो रहा था, हम लोग भी बोले चलो आराम से कर लेंगे ये गाने को, लेकिन
तो वही कहा जाता है ना कि आपने कहा कि चलो छोड़ो छोड़ो छोड़ो, और पूरा आके खेत चर गया कोई और आदमी, है ना जी।
हाँ चढ़ गया कोई और आ गया, हाँ वही गलती हो गया। चलिए एकदम एकदम न्यू ईयर में भी बहुत तगड़ा ब्लास्ट करने वाला है, हर साल की तरह।
तो न्यू ईयर की तैयारी क्या है?
हम लोग हर साल न्यू ईयर अच्छा करते हैं, इस बार भी कोशिश है, गाना हम लोग रिकॉर्ड कर रखे हैं, अब वीडियो शूट बाकी है।
अच्छा,
क- कोशिश है बाईस पच्चीस तक हम लोग इसका वीडियो भी रिलीज कर दें।
किसके साथ?
क्या सिंगर या मॉडल अभी तो डिसाइड नहीं किया।
मॉडल? अच्छा अच्छा।
<laughs>
अभी मैं देख रहा था कि मधु के साथ आप शूटिंग कर रहे थे, कौन ये कोचिंग वाला गाने को लेकर है क्या?
अच्छा हाँ, कोचिंग वाला गाना हम लोग अभी मधु जी के साथ ही कर रहे हैं शूट। हाँ, कल सुबह, कल सुबह बिहारी फिल्म्स पे ये गाना रिलीज होगा, करे का कोचिंग जालो।
अच्छा, तो ये कब छूटेगा, कब जी? अच्छा।
मतलब कहने का मतलब ये है कि यदि आप इंटरव्यू कल देख रहे होगे या फिर थोड़ा लेट हो गया तो उससे पहले वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा।
हाँ। आप लोग एक आप लोग एकदम कल ये ये वीडियो को आप लोग कल रिलीज़ करिए सुबह में, ताकि लोग भी देखें और हमारे गाने को भी देखें, है ना?
हाँ। हम्म, एक बात बताइए।
रियलिटी पता चले लोगों को क्या।
और अभी जैसे न्यू ईयर का तो प्लानिंग है, सर्दी का सीजन है, हम्म, आजकल जाड़ा रजाई वाला गाने को लेकर कुछ काफ़ी ज़्यादा होता है, आप कुछ कर रहे हैं क्या जाड़ा रजाई वाला कुछ गाना, गर्माहट वाला?
हाँ हाँ। हाँ। सोचे, हाँ हाँ सोचे तो थे बट हो नहीं पाया, घर में थोड़ा फंक्शन वंक्शन होने की वजह से नहीं कर पाए।
हम्म,
अब तो न्यू ईयर में लग गए हम, ऐसा कोई प्लान है नहीं।
अच्छा है।
हम्म।
क्या कहना चाहेंगे अपने फैंस को जो आपको प्यार मोहब्बत करते हैं?
हमेशा की तरह दिल से आभार, थैंक यू सो मच. जैसे प्यार देते हैं भाई को वैसे ही हमेशा आशीर्वाद देते रहिए Sunny Gehlori पे, और भाई को आगे बढ़ाइए।
Thank you.
Thank you so much भैया।
तो भैया ये थे सनी जी जिन्होंने बता दिया कि कोचिंग वाला गाना कल रिलीज होगा और भैया किसका ओरिजिनल है किसका डुप्लीकेट आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। धन्यवाद।